नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर विधानसभा का विशेष सत्र दशहरा बाद। दुर्गा पूजा के तुरंत बाद राज्य सरकार विधानसभा का विशेष सत्र बुलाएगी। इस सत्र में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नियोजन नीति और ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण का बिल पेश किया जाएगा। राज्य सरकार इसकी तैयारी कर रही है। विभागों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिया गया है। इसी बीच विधायकों से राय भी ली गई है। विधायक चाहते हैं कि जल्द इस बिल को पेश कर इसे कानून का रूप दिया जाए। हालांकि बिल पेश करने के बाद सरकार इसे नौवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए केंद्र सरकार के पास भेजेगी। सूत्रों ने बताया है कि 29 सितंबर को कैबिनेट की बैठक है। इसमें विधानसभा का विशेष सत्र आयोजित करने का प्रस्ताव आ सकता है। इसी में तिथि तय होगी। ज्ञात हो कि दशहरा 5 अक्टूबर को समाप्त हो रहा है। सरकार 15 अक्टूबर के बीच किसी भी दिन विशेष सत्र की तिथि की घोषणा कर सकती है। सहिया संघ ने की तय मानदेय की मांग। Jharkhand प्रदेश सहिया संघ ने निर्धारित मानदेय की मांग को लेकर शनिवार को धालभूम के अनुमंडल पदाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। संघ की मांग है कि उन्हें भी आंगनवाड़ी सेविका व सहायिका की तरह मानदेय का मासिक भुगतान किया जाए। उनका आरोप है कि काम के आधार पर उन्हें भुगतान किया जाता है, जिसके कारण उनकी स्थिति पहले से भी बदतर होती जा रही है। उन्होंने बताया है कि काम करने वाली सहिया को दो अढ़ाई हजार रुपये की राशि ही हर माह मिल पाती है। इस महंगाई के समय में इतनी कम राशि में गुजर बसर करना काफ़ी मुश्किल साबित हो रहा है। उन्होंने बताया है कि रविवार को वे अपनी मांग को लेकर राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से उनके आवास पर मिलेंगी और ज्ञापन सौंपकर मानदेय की मांग करेंगी। कुर्मी समुदाय का रेल रोको आंदोलन समाप्त। पश्चिम बंगाल में अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग को लेकर कुर्मी समुदाय का आंदोलन पांचवें दिन खत्म करने का ऐलान किया गया। आज पुरुलिया जिला अधिकारी कार्यालय में उनकी मांगों को लेकर राज्य प्रशासन सचिव स्तर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक की गई। पुरुलिया के जिलाधिकारी एवं पुलिस अधीक्षक सहित उच्च पदस्थ अधिकारी उपस्थित थे। बैठक के बाद आदिवासी कुर्मी समुदाय के प्रमुख नेता अजीत प्रसाद महतो ने नाकेबंदी हटाने की घोषणा की है। बता दें कि पाँच दिनों से चल रहे आंदोलन के कारण रेलवे के साथ साथ सड़क परिवहन भी बाधित हो गया था। रेल रोको आंदोलन के कारण अब तक लगभग 200 ट्रेनों को रद्द करना पड़ा था, जबकि दर्जनों ट्रेन के रूट डाइवर्ट किए गए थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का एक हज़ार दिन पूरे। Jharkhand में हेमंत सरकार अपने एक हज़ार दिन सफलतापूर्वक पूरे कर लिए हैं। इसी के साथ हेमंत सोरेन राज्य में एक हज़ार दिन सरकार चलाने वाले दूसरे मुख्यमंत्री बन गए हैं। इसी कड़ी में राज्य में हेमंत सरकार की सफलता और विफलता को लेकर राजनीतिक घमासान भी शुरू हो चुका है।
Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर तंज कसते हुए रघुवर दास ने कहा है कि मैं उनको बधाई क्यों दूं, जल जंगल जमीन बेचने के लिए विकास ठप हो चुका है, सरकार के पास कोई उपलब्धियां नहीं है, वो गैर संवैधानिक योजनाओं का घोषणा करते जा रहे हैं। राज्य में दुष्कर्म, हत्या, डकैती और लूटपाट जैसे घटनाएं बढ़ रही है, इसके लिए राज्य सरकार बधाई के पात्र है। Jharkhand के बीएड कॉलेज में प्रवेश परीक्षा के लिए तीन तक करें आवेदन। Jharkhand के सरकारी एवं गैर सरकारी बीएड संस्थानों में 2022-24 सत्र के लिए नामांकन प्रवेश परीक्षा के माध्यम से ही होगा। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद को इसकी अनुमति प्रदान कर दी है। अनुमति मिलने के बाद पार्षद ने बीएड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 23 अक्टूबर को आयोजित करने का निर्णय लिया है। यह परीक्षा रांची, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, dumka तथा डाल्टनगंज के जिला मुख्यालयों में बनाए जाने वाले केंद्रों पर होगी। पार्षद ने शुक्रवार को इस संबंध में सूचना जारी करते हुए वैसे अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन का एक मौका प्रदान किया है जो पूर्व में जारी विज्ञापन के आधार पर ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सके थे। ऐसे अभ्यर्थी तीन अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। फाइनेंस कंपनी के एजेंट ने ही खुद लुटवाया था रुपया। रामगढ़ जिले के बरलंगा थाना क्षेत्र में गत 20 सितंबर को फाइनेंस कंपनी के एजेंट से लूट की घटना का शनिवार को रामगढ़ पुलिस ने खुलासा कर दिया है। गत 20 सितंबर की दोपहर को थाना क्षेत्र के बंगाल सीमावर्ती क्षेत्र डाका गड्ढा में एक लाख चालीस हजार की लूट रिवॉल्वर दिखाकर कर ली गई थी। इस मामले में एजेंट नियामुद्दीन अंसारी ने उसी दिन बरलंगा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। बरलंगा पुलिस घटना के बाद चोरों की तलाश में जुट गई। एसपी पीयूष पांडे के निर्देश पर गठित टीम ने 48 घंटे के अंदर कांड का उद्भेदन कर लिया है एवं लुटेरों को पकड़ लिया। लूट किसी और ने नहीं बल्कि भारत फाइनेंस कंपनी के एजेंट नियामुद्दीन अंसारी के द्वारा ही कराई गई थी। गैस टैंकर ने ड्यूटी पर तैनात पुलिस जवान को कुचला, मौके पर मौत। Jharkhand बिहार सीमा पर मौजूद हजारीबाग जिले के चौपारण थाना क्षेत्र के चोरदाहा चेक पोस्ट पर शनिवार की सुबह बड़ा हादसा हुआ है, जहां पर एक गैस टैंकर ने ड्यूटी पर तैनात पुलिस जवान को कुचल दिया। मौके पर ही जवान की मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक जवान सहदुल अली चेक पोस्ट के पास एक पिकअप वैन को रोककर उसकी जांच कर रहा था। इसी दौरान पीछे से बरही की ओर से आ रहे टैंकर ने उसे कुचल दिया। इस हादसे में जवान की मौके पर ही मौत हो गई। जवान बेंगाबाद गिरिडीह का रहने वाला बताया जा रहा है। नामकुम थाना के मुंशी पंद्रह हजार रिश्वत के आरोप में सस्पेंड। Jharkhand की राजधानी रांची के नामकुम थाना में पदस्थापित मुंशी भूषण कुमार को एसएसपी किशोर कौशल ने पंद्रह हजार रुपये घूस मांगने के आरोप में सस्पेंड कर दिया।
भूषण कुमार पर आरोप है कि उसने शशांक कुमार से रिश्वत की मांग की थी। शशांक की बाइक 21 सितंबर को चोरी हुई थी। पुलिस ने दो दिन के बाद बाइक बरामद कर लिया था। मुंशी बाइक छोड़ने के लिए पैसे की मांग कर रहा था। शशांक ने इसकी शिकायत एसएसपी से किया तो पूरे मामले की जांच की जिम्मेदारी डीएसपी नीरज कुमार को दी गई। डीएसपी के जांच में स्पष्ट हुआ है कि मुंशी पीड़ित से लगातार पैसे की मांग कर रहा था। एसएसपी का कहना है कि थाने में किसी पुलिसकर्मी के द्वारा लापरवाही बरती गई तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। शक्तिपुंज एक्सप्रेस का एक अक्टूबर से बदल जाएगा टाइम टेबल। जबलपुर से हावड़ा के बीच चलने वाली शक्तिपुंज एक्सप्रेस का टाइम टेबल बदलने जा रहा है। एक अक्टूबर से यह ट्रेन बदलते हुए समय पर चलेगी। इस बाबत पश्चिम मध्य रेलवे ने अधिसूचना जारी की है। पहले यह ट्रेन जबलपुर से रात तेईस बजकर चालीस मिनट पर खुलकर तीसरे दिन चार बजे सुबह हावड़ा पहुंचती थी। अब रात बाईस बजकर बीस मिनट पर खुलकर रात बाईस बजकर चालीस मिनट पर हावड़ा पहुंचेगी। वही शक्तिपुंज एक्सप्रेस वया डाल्टनगंज चलती है। यह ट्रेन पहले बारह बजकर छब्बीस मिनट डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन पर पहुंचती थी, जो अब अढ़ाई घंटे पहले नौ बजकर संतावन मिनट पर पहुंच जाएगी। पलामू जिले में इस ट्रेन का ठहराव डाल्टनगंज के अलावा गढ़वा रोड जंक्शन पर है। पितरपक्ष अमावस्या व महालया कल। महालया के साथ ही कल 25 सितंबर को पितरपक्ष 2022 का समापन होगा। इसी के साथ देवी पक्ष शुरुआत हो जाएगी। पंडितों के अनुसार महालया के दिन एक तरफ पितरपक्ष समाप्त होता है तो वहीं दूसरी ओर मां दुर्गा कैलाश पर्वत से धरती पर पहुंचती है और अगले नौ दिनों तक धरती पर विराजमान रहती है। इस दौरान धूमधाम से नवरात्रि मनाई जाती है। पितरपक्ष अमावस्या व महालया इस वर्ष 25 सितंबर को होगा। इस दिन पितरों का तर्पण किया जाता है। महालया के दिन ही मूर्तिकार मां दुर्गा की प्रतिमा की आंखें तैयार करते हैं। महालया के बाद ही मां दुर्गा की मूर्ति को अंतिम रूप दिया जाता है और पूजा पंडालों की शोभा बढ़ती है। रांची रेलवे स्टेशन में अतिक्रमण करने आई टीम को लोगों ने रोका। रांची रेलवे स्टेशन ओवरब्रिज के पास वर्षों से रह रहे लोगों का आज विरोध देखने को मिला। रांची रेलवे स्टेशन के विकास कार्य को लेकर पिछले कई दिनों से लोगों को नोटिस देने के बाद रेलवे सुरक्षा बल और अतिक्रमण की टीम यहां पहुंची, जहां स्थानीय लोगों ने जमकर विरोध किया और अतिक्रमण करने से रोक दिया। मौके पर पहुंचे आरपीएफ थाना प्रभारी राज्यसभा सांसद महुआ मांझी, सांसद संजय सेठ ने भी स्थानीय लोगों के साथ एक बैठक किया। बैठक में निर्णय लिया गया कि जब तक सरकार इन लोगों को दूसरे जगह नहीं बसा देती तब तक यहां अतिक्रमण नहीं होगा, जिसके बाद आरपीएफ की टीम और अतिक्रमण की टीम यहां से वापस लौट गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.